एक कण पर लगे तीन बलों का संतुलन। आज हम पार्ट दो करा रहे हैं, जिसके अंदर हम जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर में बनते हैं वो हम कराएंगे। इससे पहले हम पार्ट वन करा चुके हैं, जिसमें हमने इस चैप्टर का फुल बेसिक कंसेप्ट दिया था। अगर वो पार्ट आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप उस पार्ट को देख लें। उस पार्ट का लिंक हम वीडियो के लास्ट में भी देंगे। मैं SP SAINI, आपका हमारे इस चैनल पे स्वागत है। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। तो देखिए, सबसे पहले हमने बताया था बल त्रिभुज का नियम। ये हमने पहले भी बताया था, लेकिन थोड़ा मैं और इसमें बता रहा हूँ जिससे आपको क्वेश्चन जो है वो अच्छे से समझ में आ जाए। तो बल त्रिभुज का क्या नियम होता है ये हमें पता होना चाहिए। तो देखिए, यदि एक बिंदु पर तीन बल लगे हों इस तरह से, एक पे P, दूसरे पे Q और तीसरे पे R, और इन तीनों बलों को लेकर हम एक ट्रायंगल बना लें P, और इनकी जो डायरेक्शन है बिल्कुल वही होनी चाहिए जो इनकी डायरेक्शन है, यानी Q ऐसे तो Q इस तरह से, और R इस टाइप से है तो R ऐसे। अगर दिए गए बल एक बिंदु पर लगे हैं और इन बलों को परिमाण और दिशा में लेकर अगर हम किसी प्रकार से एक ट्रायंगल बना ले, त्रिभुज बना ले, तो ये तीनों बल संतुलन में होते हैं। अर्थात इन तीनों बलों का जो परिणामी बल होता है, परिणामी होता है, वो शून्य होता है, रिजल्टेंट फोर्स जीरो होता है। तो अगर किसी बिंदु पर तीन बल लगे हों तो वे संतुलन में होंगे यदि तीनों बलों को लेकर और उनकी दिशाओं को लेकर हम एक ट्रायंगल बना सकें। इसी तरह से है बल त्रिभुज का विलोम। तो बल त्रिभुज का विलोम क्या है, ये इसका उल्टा है। अगर तीन बल संतुलन में है, अगर तीन बल संतुलन में है तो उनसे एक त्रिभुज बन जाएगा। तो नियम विलोम क्या है, अगर तीन बल संतुलन में है तो उनकी भुजाएं और भुजाओं यानी उनकी बलों के परिमाण और उनकी दिशाओं को लेकर एक त्रिभुज बन जाएगा। ये इसका विलोम है। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो है लामी प्रमेय। तो लामी प्रमेय क्या, देखिए बता देता हूँ। अगर तीन बल संतुलन में हो, और संतुलन में कब होते हैं, जब उन बलों को परिमाण और दिशा लेकर एक ट्रायंगल बन जाए। ये P है, ये Q है और ये R। अगर तीन बल संतुलन में है तो प्रत्येक बल उसके सम्मुख कोण, सम्मुख से मतलब है जैसे बल P है तो उसके शेष दो जो बल हैं Q और R, उनके बीच के कोण की ज्या, ज्या से मतलब होता है साइन, साइन अल्फा, और दूसरा बल Q उसके सम्मुख कोण, सम्मुख का मतलब शेष दो बलों के बीच का की ज्या, और तीसरा बल है R, उसके सम्मुख कोण मान लिया हमने गामा।
तो अगर किसी बिंदु पर तीन बल लगे हों तो प्रत्येक बल सम्मुख कोणों की ज्या के अनुपात में होता है, इसे हम बोलते हैं लामी का प्रमेय। तो TGT PGT में जो क्वेश्चन आता है वो ज़्यादातर लामी प्रमेय से आता है। तो अब हम इसके करते हैं क्वेश्चन को स्टार्ट। चलिए क्वेश्चन क्या, पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। तो क्वेश्चन देखिए, त्रिभुज एबीसी का परिकेंद्र ओ है, यानी एक त्रिभुज है जिसका जो परिकेंद्र है वो कितना है, ओ है इसका, ठीक है। ओ पर तीन बल पी क्यू आर, ओ पर तीन बल लगे हुए हैं पी क्यू आर, क्रमानुसार ओ ए, ओ बी और ओ सी दिशाओं में लगे हैं, ठीक है। कैसे लगे? ओ ए और ओ बी दिशाओं में लगे हैं, संतुलन में, संतुलन में है, यानी कि हम यहाँ पर लामी प्रमेय लगा सकते हैं, क्योंकि किसी बिंदु पर अगर तीन बल लगे हों और वो संतुलन में हो तो हम लामी प्रमेय लगा सकते हैं। तो सिद्ध करना है कि ये प्रूफ करना है और या ये वाला, ठीक है, दोनों चीज़ें हमें प्रूफ करनी है। तो यहाँ पे तीन बल लगे तो यहाँ पे हम बल ले लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे है बिंदु ओ और ये ट्रायंगल है ए बी सी, ये ए बी सी। अब यहाँ पर कहा परिकेंद्र, तो परिकेंद्र कैसे मिलता? किसी भी त्रिभुज की भुजाओं का लंबवर्धक जिस पॉइंट पर काटता है उसे हम कहते हैं परिकेंद्र, यानी कि वृत्त का केंद्र, ठीक है। P Q R, O A पे लगा हुआ है बल पी और ओ बी पे जो लगा हुआ है बल वो है क्यू और ओ सी पे जो बल लगा हुआ है वो है आर, ऐसे लगा हुआ है और ये संतुलन में है। अब जरा ध्यान देंगे, एक प्रमेय होती है हाई स्कूल में, किसी चाप द्वारा केंद्र पे बना कोण शेष परिधि पे बने कोण का दुगना होता है। Angle at the centre is double remaining part of the circle, यानी कि ये वाला जो एंगल है वो इस एंगल का डबल होता है, ये थ्योरम होती है, यानी कि ऊपर ए एंगल है तो ये हो जाएगा टू ए। बिल्कुल इसी प्रकार से ये बी है तो ये हो जाएगा टू बी और ये एंगल सी है तो ये हो जाएगा टू सी। अब यहाँ पर देखिए हम प्रमेय लगा देंगे, चूंकि बल संतुलन में है लामी प्रमेय से, चूंकि बल संतुलन में है तब लामी प्रमेय से, लामी प्रमेय से। तो लामी प्रमेय तभी लगती है जब बल संतुलन में है, अगर बल संतुलन में नहीं है तो लामी प्रमेय नहीं लगाएंगे। तो अब लामी प्रमेय क्या कहती है कि प्रत्येक बल उसके सम्मुख कोण, तो सम्मुख कोण कितना, ये साइन टू ए के अनुपाती होता है, क्यू के सामने वाला कोण कितना है, साइन टू बी। अब देखिए अगर इतना होता तो आंसर तो हमारा यहीं आ गया, लेकिन हमें कुछ और भी प्रूफ करना, तो और प्रूफ करने के लिए हम यहाँ पे साइन टू ए का फॉर्मूला खोल लेंगे। साइन टू ए का फॉर्मूला होता है Two sine A cos A, इसी तरह से यहाँ भी खोलेंगे, साइन टू बी का two sine B cos C, और इसी तरह से यहाँ भी खोलेंगे टू साइन सी और ये कोस सी। अब यहाँ पर देखिए हम साइन रूल लगा देंगे, साइन ए की जगह लग सकते हैं साइन रूल से टू के ए, और कोस ए की जगह कोस रूल लगा देंगे। कोस रूल क्या होता है, B square plus C square minus A square upon two A. चलो मैं ऊपर लिख देता हूँ। देखिए साइन रूल यहाँ पर हम लगा रहे थे, तो साइन रूल तो हाँ हाँ साइन रूल साइन रूल से टू साइन ए की जगह लगाएंगे के ए, ये साइन रूल होता है। और कोस रूल में कोस का फॉर्मूला लगाएंगे, इसका होता है formula B square plus C square minus A square upon two B C, ये कोस का फॉर्मूला होता है। बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर देखिए क्यू में लगाएंगे, तीनों पे इसी तरह से फॉर्मूला खोल देंगे। तो यहाँ देखिए हमने तीनों में फॉर्मूला लगा दिया, और यहाँ पर जो था कोस बी आएगा, टू साइन बी का formula two sine B cos B. तो यहाँ पर देखिए हमने फॉर्मूला लगा दिया। अब इसे हमें सोल्व करना, कैसे सोल्व करेंगे, हम प्रत्येक टर्म को के टू के ए बी सी से डिवाइड कर देंगे, पी को भी क्यू को भी, किससे, तो टू टू भी हटाना हमें, तो टू अपॉन इसे हमें करनी है के टू के अपॉन ए बी सी से मल्टीप्लाई करनी है हमें प्रत्येक टर्म को टू के अपॉन ए बी सी से। जब हम टू के से करेंगे तो देखिए यहाँ टू के कैंसिल हो जाएगा, यहाँ भी टू के कैंसिल हो जाएगा, यहाँ भी टू के, और जब हम यहाँ ए बी सी से करेंगे तो ए स्क्वायर बी सी से, अच्छा ये टू तो कट गया, टू के करने की जरूरत नहीं है, तो ये कट जाएगा, तो इसका मतलब टू से करने की ज़रूरत नहीं है, यानी के अपॉन ए बी सी से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जब हम के अपॉन ए बी सी से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा यहाँ पे पी अपॉन, यहाँ पे हो जाएगा ए स्क्वायर, बी सी से कैंसिल हो जाएगा, तो ये आएगा A square B square C square minus A square. बिल्कुल इसी प्रकार से दूसरा वाला लिखेंगे और तीसरा वाला लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने जो है फॉर्मूले पूरे सबके लिख दी हैं और ये हमारा प्रूफ हो गया। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए क्वेश्चन है, किसी कण पर तीन बल पी क्यू आर, तीन बल है पी क्यू आर, तो मान लीजिए ये पॉइंट ओ है, इस पर तीन बल लगे पी क्यू आर, पी लगा पूरब की ओर, देखिए पूरब इधर होता है, पश्चिम इधर, उत्तर दक्षिण, यानी east west north south, east west north और साउथ। ठीक है, किसी कण पर तीन बल है, यानी किसी पॉइंट पर थ्री फोर्स हैं पी क्यू आर। पी जो है वो पूरब की ओर है, यानी ईस्ट की ओर है, और जो क्यू है वो उत्तर की ओर यानी नॉर्थ की ओर है, तथा आर जो है दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम का मतलब वेस्ट और साउथ के बिल्कुल ठीक बीच में, वेस्ट साउथ के बीच में एंगल होता है 90 डिग्री, तो बिल्कुल बीच में का मतलब है 45 अंश के कोण। ये बात नोट करने वाली है। ये है आर और पी बराबर 12 किलोग्राम है, पी हमें दे रखा है 12 के जी, ठीक है। तो क्यू और आर का परिमाण ज्ञात कीजिए। आप देखिए चूंकि ये तीनों बल संतुलन में है, जब संतुलन में है तो लामी प्रमेय लगा देंगे, तो ऊपर लिखेंगे चूंकि दिए गए बल संतुलन में है तो लामी प्रमेय से, तो बाई लामी थ्योरम, लामीज थ्योरम। तो लामी थ्योरम क्या होती है, ये तभी लगाएंगे जब बल संतुलन में है, अगर संतुलन में है नहीं है तो हम लामी प्रमेय नहीं लगा सकते। तो लामी प्रमेय क्या कहती है, बल लिखेंगे और उसके सामने का कोण लिखेंगे। तो P के सामने का कोण से मतलब है शेष दो बलों के बीच का कोण 45 अंश है और ये कितना हो जाएगा, उत्तर और पश्चिम के बीच में होगा 90 डिग्री, तो 90 और 45 कितना होगा 135, यानी कि ये हो जाएगा साइन 135। बिल्कुल इसी प्रकार से दूसरा बल लेंगे Q, और देखिए उसके सामने का एंगल यानी शेष दो बलों के बीच का, तो ये 45 है तो इधर का भी 45 हो गया, ये कितना है 90 डिग्री हो गया, तो टोटल कितना हो गया 135। तो Q साइन 135। अब देखिए तीसरा बल है R, इसके सामने का कोण यानी शेष दो बलों के बीच का, P और Q का, P और Q के बीच का कोण है 90 डिग्री, ठीक है। तो अब हम इनकी वैल्यू रख देते हैं। P की वैल्यू हमें दे रखी है 12, साइन पैंतालीस, एक सौ पैंतीस की वैल्यू वही होगी जो साइन 45 की होगी, यानी वन अपॉन रूट टू, क्योंकि साइन की 0 से 180 अंश तक सब प्लस में होते हैं। बेस की जगह भी देखिए वन अपॉन रूट टू और ये आर साइन नब्बे की वैल्यू एक। तो फर्स्ट और सेकंड बराबर करेंगे, फर्स्ट और लास्ट, फर्स्ट और सेकंड जब हम बराबर करेंगे तो one upon root two Q one upon root two, तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो क्यू बराबर आ गया बारह के जी बाहर। तो क्यू की वैल्यू आ गई। अब किसकी निकालनी है हमें, आर की। तो आर की निकालने के लिए फर्स्ट और लास्ट, तो फर्स्ट क्या है, फर्स्ट है बारह रूट टू और लास्ट है आर, तो ये हो गया देखिए आर आ गया बारह रूट टू के जी बाहर, तो के जी बाहर यहाँ लिख लेंगे, ठीक है। तो आर की भी निकल गया, क्यू भी नहीं, आर भी निकल गया और क्यू भी निकल गया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए क्वेश्चन को समझते हैं। 26 किलोग्राम भार का एक पिंड 5 और 12 सेंटीमीटर लंबी, यानी कितना वेट है 26 किलोग्राम। तो यहाँ पे 26 किलोग्राम का एक पिंड है और कैसे लटका है? पाँच और बारह सेंटीमीटर लंबी दो जंजीरों द्वारा। यहाँ पे जंजीर है एक, यहाँ पर है, देखिए इसकी जो लंबाई है वो पाँच सेंटीमीटर है और इसकी जो लंबाई है वो बारह सेंटीमीटर है। और ये दोनों जंजीरें तेरह सेंटीमीटर, इसकी जो लंबाई है वो कितनी है? तेरह सेंटीमीटर। तेरह सेंटीमीटर लंबी जंजीर है, उनके सिरों पर ये जंजीरें बंधी हैं। तो छब्बीस किलोग्राम का एक पिंड पाँच और बारह सेंटीमीटर लंबी दो जंजीरों से लटका है। जंजीर एक ही क्षैतिज रेखा में दो बिंदुओं के बीच की दूरी तेरह सेंटीमीटर है, बनी है। जंजीरों में तनाव ज्ञात कीजिए। तो इसमें कितना तनाव होगा वो हमसे पूछा। तनाव से मतलब फोर्स ही एक तरह से। तो मान लिया इस वाली जो जंजीर है ये वाली, ये भी, और दूसरी है बी सी जंजीर, ठीक है। ए बी में तनाव टी वन है और जो बी सी है इसमें जो तनाव है वो टी टू है, यानी टेंशन। टेंशन हमें निकालनी है ए बी और बी सी में, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखिए छब्बीस किलोग्राम का एक पिंड इतने इतने सेंटीमीटर लंबी जंजीरों में लटका है। जंजीरें एक ही क्षैतिज रेखा में दो बिंदुओं जिनके बीच की दूरी तेरह सेंटीमीटर लंबी है, जंजीरों का तनाव ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे तनाव निकालना, तो तनाव निकालने के लिए हम लगाएंगे लामी प्रमेय। अब लामी प्रमेय तब लगेगी जब ये बल संतुलन में होंगे, क्योंकि ये बल देखिए तीनों, ये तीनों बल जो है एक त्रिभुज बना रहे हैं, ये तीनों भुजाएं जो एक त्रिभुज की हैं और त्रिभुज की भुजाएं हैं, तो इसका मतलब इस पे जो बल लगे होंगे वो संतुलन में होंगे। तो यहाँ पर हम लगाएंगे अब लामी प्रमेय। तो लामी प्रमेय लगाने के लिए हमें चाहिए बल और उसके सम्मुख एंगल, जो अभी हमें बिल्कुल भी नहीं मालूम है। तो देखिए हम किस प्रकार से एंगल निकालेंगे। एक काम करेंगे, हम ये जो बार है इसको ऊपर आगे हम इस तरह से बढ़ा देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा 90 डिग्री। हमने इस एंगल को मान लिया थीटा, ठीक है। ये 90 डिग्री, तो ये जो एंगल हो जाएगा ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा। कितना हो जाएगा? 90 माइनस थीटा। और 180 में से अगर हम ये घटा दें 90 माइनस थीटा, तो 180 माइनस 90 माइनस थीटा करेंगे तो ये हो जाएगा 90 प्लस थीटा, ठीक है। 180 में से 90 माइनस थीटा घटाओगे तो 90 प्लस थीटा ये आ जाएगा, ठीक। अब देखिए ये थीटा है, ये 13 सेंटीमीटर, ये 5 सेंटीमीटर, ये 12 सेंटीमीटर, तो इसका मतलब ये एक समकोण त्रिभुज बनना है। समकोण त्रिभुज बनना है तो यानी कि एसी जो हो गई वो सबसे बड़ी भुजा हो गई, यानी ये टोटल एंगल हो गया 90 यहाँ से यहाँ तक। जब ये 90 है तो 90 में से 90 माइनस थीटा घटाएंगे तो ये रह जाएगा 9 थीटा। जब ये थीटा है तो 180 में से थीटा माइनस कर दो तो ये हो जाएगा पाई माइनस थीटा, ठीक है। अब देखिए ये एंगल यानी हमें टी वन के सामने का एंगल मालूम हो गया, टी टू के सामने का एंगल मालूम हो गया और 26 के सामने का एंगल मालूम हो गया। अब चूंकि संतुलन में, संतुलन में क्यों है? क्योंकि ये दोनों डोरियां इस पे एसी पे बंधी हुई हैं। जब बंधी हुई हैं तो संतुलन में तो रहेगा ही नेचुरली। तो अब हम इस पर लगाएंगे लामी प्रमेय से, लामी प्रमेय से बाय लामीज थ्योरम। तो लामी थ्योरम क्या कहती है? लामी थ्योरम ये कहती है बल और उसके सामने वाला शेष दो बलों के बीच का कोण, इसके साथ साइन के साथ, साइन पाई माइनस थीटा। इस तरह से दूसरा बल और उसके सामने का कोण 90 प्लस थीटा, यानी कि pi by two plus theta, ठीक है। इसी तरह से तीसरा बल है 26 और उसके सामने का एंगल कितना है, सामने का एंगल हो जाएगा 90 डिग्री, क्योंकि ये समकोण त्रिभुज है। अब हमें क्या निकालना है, टी वन टी टू निकालना है, तो फर्स्ट और लास्ट को इक्वल करेंगे। टी वन साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा होता है साइन थीटा। इसी तरह टी टू निकाल लेंगे, साइन नाइन्टी प्लस थीटा होता कोस थीटा, और ये छब्बीस और साइन नब्बे का मान वन, तो टी वन बराबर आ जाएगा छब्बीस साइन थीटा और टी टू बराबर आ जाएगा छब्बीस कोस थीटा। तो अब हमें चाहिए साइन थीटा और कोस थीटा की वैल्यू, तो हम बड़े आराम से निकाल सकते हैं। देखिए चूंकि ये समकोण त्रिभुज है और ये हमने थीटा मान लिया, ये नब्बे अंश है, तो हम निकालना क्या है, साइन थीटा। और साइन थीटा क्या होता है, लंब बटे कर्ण, यानी कि साइन थीटा हुआ लंब बटे कर्ण, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, यानी लंब बटे कर्ण। तो लंब बटे कर्ण लगा सकते हो या परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। अब देखिए लंब क्या है इसका, यहाँ पर थीटा है तो और ये नब्बे अंश है, तो ये हो जाएगा आधार, ये हो जाएगा लंब, लंब है इसका बारह, कर्ण है इसका तेरह, ठीक है। इस तरह कोस थीटा निकालेंगे। कोस थीटा क्या होगा, आधार बटे, तो जब ये थीटा ले रहे हैं तो आधार हो जाएगा ए बी, ए बी का मतलब पाँच, और कर्ण हो जाएगा इसका ए सी यानी कि तेरह। अब ये वैल्यू यहाँ पर रख देंगे, देखिए आंसर आ जाएगा, ये हो जाएगा छब्बीस इंटू साइन थीटा की वैल्यू कितनी निकाली हमने, बारह बटे तेरह, तो तेरह दूनी छब्बीस, कितना आ गया चौबीस। तो टी वन में तनाव आ गया चौबीस के जी भार। इसी तरह यहाँ पे कोस थीटा की वैल्यू रख देंगे, तो छब्बीस कोस थीटा की वैल्यू कितनी, पाँच बटे तेरह, तेरह से काट देंगे, तेरह दूनी छब्बीस, यानी कि दस के जी भार, ठीक है। तो तनाव कितना आ गया, एक में आया चौबीस और दूसरे में आया दस। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल सेम क्वेश्चन नंबर चार की तरह है, इसे आप खुद ही करेंगे। देखिए नौ मीटर और बारह मीटर, तो ये हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा बारह, और ये कितना दे रखा पंद्रह, ठीक है। और यहाँ से ऐसे ये कर लेंगे, ये लटका देंगे डब्लू, बस डब्लू दे दिया आपका, इसको थीटा मान लेंगे, ये हो जाएगा नाइन्टी माइनस थीटा, ठीक है, ये हो जाएगा थीटा क्योंकि समकोण त्रिभुज है, ये हो जाएगा नाइन्टी प्लस थीटा यानी pi by two plus theta, और ये हो जाएगा पाई माइनस थीटा। ठीक है, बस डब्ल्यू की टर्म में आ जाएगा, बिल्कुल सेम ऐसे क्वेश्चन है जैसा कि अभी हमने किया था। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन तो ये भी वैसा है लेकिन थोड़ा सा चेंजिंग है। सात डेसीमीटर और चौबीस डेसीमीटर लंबी दो डोरियां से डब्लू भार का एक पिंड लटकाया हुआ है। डोरियां एक दूसरे से पच्चीस डेसीमीटर है लंबी है। अब यहाँ पे क्या है, आपके जो डोर पच्चीस डेसीमीटर लंबी छड़ है वो क्षैतिज नहीं है, छड़ से सिरे से बंधी है। यदि छड़ इस स्थिति में छड़ इस स्थिति में रखा हो कि पिंड ठीक मध्य बिंदु के नीचे लटका हो तो डोरी में तनाव ज्ञात कीजिए। तो खास बात यह है कि आपके जो पिंड हमें लटकाना हो वो इस तरह से लटकाना है कि जो फोर्स है, जो नीचे वेट लटका वो बिल्कुल ठीक मध्य पॉइंट में होना चाहिए। यानी कि आपके जो है ये वाला पॉइंट हमें मिड पॉइंट दे रखा है, यानी कि ये हो जाएगा पच्चीस, ये हो जाएगा सात और ये हो जाएगी चौबीस, और ये जो पॉइंट होगा इसका वो मिड पॉइंट होगा, और यहाँ से हमें डब्लू लटकाना है, यानी इस तरह लटकाना है, ये भार की जो क्रिया रेखा वो मिड पॉइंट पर होनी चाहिए। ठीक है, तो हमें क्या निकालना, तनाव निकालना, ये टी वन और टी टू हमें निकालना। ठीक है, तो इसको मैं चित्र को थोड़ा ठीक से बना देता हूँ। देखिए चित्र इसका मैंने बना दिया है। तो इसमें खास बात यह है कि जो डब्लू भार बिंदु बी पे लटका हुआ वो इसकी जो ध्वजा रेखा वो ए सी के ठीक मध्य बिंदु से जा रही। तो मध्य बिंदु से तभी जा सकती थी जब ए सी को थोड़ा सा हमें टेढ़ा करना पड़ेगा। तो अब देखिए हमने इस एंगल को मान लिया थीटा। एक प्रमेय होती है कि समकोण त्रिभुज में कण के मध्य बिंदु से शीर्ष की दूरियां बराबर होती हैं, यानी किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में जो हाइपोटेनियस होता है, सॉरी फोन आ गया था, थोड़ा डिस्टर्बेंस हो गया, चलिए फिर देखिए कराते हैं। इसमें सात डेसीमीटर चौबीस डेसीमीटर दो डोरियां से डब्लू भार लगा, देखिए सात डेसीमीटर का चौबीस से इससे डब्लू भार लटका हुआ, डोरियां एक दूसरे से पच्चीस डेसीमीटर लंबी किसी छड़ के सिरों पर बंधी हुई है। इससे पहले जो दो क्वेश्चन थे उसमें भी बिल्कुल सेम ऐसा था, बस अंतर क्या था, ये एसी जो था वो क्षितिज था। इस छड़ को इस स्थिति में रखो कि यानी आपका जो छड़ हमें इस स्थिति में रखना है कि रखो कि पिंड ठीक इसके मध्य बिंदु से नीचे लटके, यानी पिंड जो है वो ठीक इसके मध्य बिंदु से नीचे लटके, यानी इसकी जो भार की क्रिया रेखा है वो ओ से यानी इसके ए सी के मिड पॉइंट से जानी चाहिए। तो डोरी में तनाव ज्ञात कीजिए। तो मान लीजिए इस डोरी में जो तनाव है वो टी वन है और इसमें जो तनाव है वो टी टू है। ठीक, ये हमने एंगल क्या मान लिया, थीटा मान लिया। और चूंकि हम जानते हैं, देखिए एक प्रमेय होती है कि समकोण त्रिभुज में कण के मध्य बिंदु से शीर्ष की दूरियां बराबर होती हैं। तो जब ये दूरी और ये दूरी बराबर होगी तो अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा हो जाएगा। जब ये थीटा है तो ये वाला जो एंगल हो जाएगा वो हो जाएगा पाई माइनस थीटा, क्योंकि किसी सरल रेखा पे एक सौ अस्सी अंश का कोण बनता है स्ट्रेट लाइन पे, और एक सौ अस्सी में से थीटा माइनस कर देंगे। ठीक है, अब देखिए ये वाला एंगल हमें निकालना, तो ये एंगल कितना होगा, तो आप देखिए ये वाला और ये वाला सेम टू सेम है, जब ये ये सेम टू सेम है तो ये वाला एंगल और ये एंगल सेम होगा। तो हमें पहले ये एंगल मालूम चलना चाहिए कितना है। अब देखिए पहले हम ये एंगल पता लगाएंगे कैसे। अब चूंकि देखिए समकोण त्रिभुज है तो ये नब्बे अंश का हो गया टोटल। जब टोटल नब्बे अंश का हो गया तो ये वाला जो एंगल हो गया वो नाइन्टी माइनस थीटा हो गया। जब ये नाइन्टी माइनस थीटा है तो ये भी नाइन्टी माइनस थीटा हो गया। जब ये नाइन्टी माइनस थीटा है, जब ये नाइन्टी माइनस थीटा है तो एक सौ अस्सी में से नाइन्टी माइनस थीटा माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा pi by two plus theta. ठीक है, अब देखिए सभी एंगल हम निकाल चुके हैं, थीटा हम बाद में निकाल लेंगे। तो यहाँ से चूंकि ये बल संतुलन में है तो लामी प्रमेय लगाएंगे। तो लामी प्रमेय क्या कहती है, बल और उसके सामने का कोण। तो टी वन के सामने का जो एंगल है वो कितना, sine ninety plus theta, sine ninety plus theta. इसी प्रकार देखिए टी टू, तो टी टू के सामने का एंगल है, टी टू के सामने का है pi minus theta, sine pi minus theta. और तीसरा बल है बबलू यानी कि डब्लू, इसके सामने का एंगल कितना, ये पच्चीस है, ये सात है, चौबीस है, तो ये नाइन्टी डिग्री का हो गया, क्योंकि समकोण त्रिभुज में जो हाइपोटेनियस होता है उसके सामने का ये जो साइड एंगल होता है वो नाइन्टी डिग्री का होता है। Sine ninety plus theta cos theta हो जाएगा, और ये T two sine ninety minus sine एक सौ अस्सी माइनस थीटा साइन थीटा, और साइन नब्बे की वैल्यू कितनी होती है वन। तो फर्स्ट और लास्ट बराबर करेंगे तो टी वन बराबर हो गया डब्लू कोस थीटा, और टी टू फर्स्ट और लास्ट इक्वल करेंगे तो टी टू हो जाएगा डब्लू साइन थीटा। ठीक है, अब कोस थीटा की वैल्यू निकाल लेते हैं। अब कोस थीटा की वैल्यू कैसे निकालेंगे, वही समकोण त्रिभुज है चूंकि ये, तो समकोण त्रिभुज है तो ये नब्बे अंश का हो गया, तो ये आधार हो जाएगा ए बी, और नब्बे अंश के सामने वाला ए सी जो हो जाएगा वो कर्ण हो जाएगा यानी हाइपोटेनियस, और बी सी जो हो जाएगा इसका लंब हो जाएगा। तो यहाँ से निकालेंगे कोस थीटा। कोस थीटा क्या होगा, आधार बटे कर्ण यानी बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो आधार कितना है, ये वाला थीटा ले रहे हैं तो आधार है सेवन और हाइपोटेनियस है ट्वेंटी फाइव। ठीक है, इसी तरह से निकालेंगे साइन थीटा। साइन थीटा होगा लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण यानी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो लंब है इसका चौबीस और कर्ण है इसका पच्चीस, ये हम यहाँ पर रख देंगे। देखिए तो ये आ जाएगा डब्लू यानी कि ये आ जाएगा seven W upon twenty five, कितना यूनिट क्या है इसकी वही लिख देंगे जो इसमें यूनिट दे रखी, कुछ नहीं दे रखी तो ऐसे छोड़ देंगे। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा डब्लू और ये कितना चौबीस यानी twenty four W upon twenty five, ये इसके आंसर हो गए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन है, एक पिंड जिसका भार W है चिकने नत समतल पर क्षैतिज दिशा में लगे हुए बल P द्वारा रोका हुआ। तो जैसा कि आपको दिख रहा है ये येलो कलर का, इसे जो रोका जा रहा है क्षैतिज दिशा में बल P लगाकर रोका हुआ है। उस पिंड का समतल के समांतर दिशा में Q परिमाण के बल लगाकर भी रोका जा सकता है। यानी इसी को हम इस तरह भी रोक सकते हैं, यानी कि जो बल है जो अभी हमने लगाया था वो इस तरह भी रोक सकते हैं, और जो समांतर लगाया जा रहा है वो कितना बल लगाया जा रहा है, Q परिमाण का बल लगाकर भी रोका जा सकता है। यानी कि दो तरीके से इसको रोका जा सकता है। तो हमें ये प्रूफ करना है। तो देखिए इसमें सबसे पहले ये वाली कंडीशन, ठीक है। तो इसमें क्या है, P द्वारा रोका जा रहा। तो यहाँ पे हम लामी प्रमेय लगानी, तो लामी प्रमेय लगाने के लिए हमें चाहिए तीन बल, और वो भी संतुलन में। जब P द्वारा इसे रोका जा रहा है तो इसका मतलब संतुलन तो हो गया, तो इसका वेट भी होगा, वेट हमें दे रखा है, वेट है W, और इस पर नॉर्मल रिएक्शन लगेगी यानी लंबवत प्रतिक्रिया लगेगी। मान लीजिए लंबवत प्रतिक्रिया क्या है, आर है, और नत समतल का जो क्षैतिज से झुकाव है वो अल्फा है। जब ये अल्फा है तो यहाँ से ये अल्फा हो जाएगा, और जब ये अल्फा है चूँकि 90 डिग्री है तो ये तो 90 डिग्री का एंगल हो गया, और ये अल्फा इसको अगर हम थोड़ा सा ऊपर कर दें तो यहाँ पर ये थोड़ा बिल्कुल पॉइंट यहाँ पर माना जाएगा। तो यहाँ से देखिए ये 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 तो इनके बीच का एक ये गई रेखा और एक ये गई, ये अल्फा, तो ये वाला भी अल्फा हो जाएगा, यानी टोटल ऊपर वाला जो एंगल है वो तो 90 डिग्री का हो गया, ठीक है। तो 90 डिग्री ये, अब ये वाला निकालना, ये अल्फा तो ये भी अल्फा हो जाएगा क्योंकि ये संगत कोण हो जाएंगे यानी कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, और ये टोटल हो जाएगा 90 प्लस के अल्फा। तो अब चूंकि ये संतुलन में है तो लामी प्रमेय लगा देते हैं। तो लामी प्रमेय क्या कहती है, बल यानी कि P और उसके सामने का कोण, सामने कोण कितना 90 तो ये हो गया, प्लस अल्फा ये हो गया, यानी कि साइन 90 प्लस अल्फा लामी प्रमेय हम लगा रहे हैं। दूसरा बल क्या है, W और इसके सामने का कोण, W के सामने का यानी शेष दो बलों के बीच का, तो 90 डिग्री हो गया, इसकी अल्फा की जरूरत नहीं पड़ी, 90 प्लस अल्फा, तो ये वाला यहाँ से इसकी ज़रूरत हमें नहीं पड़ी, ये हटा देते हैं, तो हमें कन्फ्यूजन होगा। 90 प्लस अल्फा यानी साइन 90 प्लस अल्फा, यानी कि W के सामने का जो कोण हो गया वो भी 90 प्लस अल्फा हो गया। दूसरा हमारे पास रह गया R, R के सामने का कोण कितना होगा, साइन 90, ठीक है। अब देखिए चूंकि R हमने अपनी तरफ से लिया, क्वेश्चन में नहीं दिया, तो हम यहाँ R को छोड़ देंगे। साइन 90 प्लस थीटा जो होता है वो होता है कोस अल्फा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे P, P के सामने का कोण है 90, अच्छा ये अल्फा तो ये 90 माइनस अल्फा हो गया, ये गड़बड़ हो गया, 90 माइनस अल्फा, तो ये हो जाएगा 180 माइनस अल्फा, ये हो जाएगा pi minus alpha, pi minus alpha, और ये 90 माइनस अल्फा, ठीक है, ये अल्फा ये सही है, साइन 90 प्लस डब्लू के सामने वाला हो गया sine 90 plus alpha, sine 180 minus alpha होता है साइन अल्फा, ठीक है, W sine 90 plus theta होता है कोस अल्फा, और ये हम छोड़ देंगे क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ से आ जाएगा डब्लू अपॉन, ये इधर ले जाएंगे, ये इधर ले जाएंगे, डब्लू अपॉन पी बराबर आ जाएगा कोट अल्फा। अब हमने कोट के रूप में क्यों लिखा, क्योंकि प्रूफ करने में कोट नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब इसको रिमूव करना है, और रिमूव होगा आइडेंटिटी की सहायता से, ठीक है। बिल्कुल ऐसी ही कंडीशन हम बने थे, बनाएंगे दूसरी वाली। दूसरे में क्या दे रखा था, देखिए बल ये दे रखा, तो बिल्कुल ऐसे ही इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर नॉर्मल रिएक्शन मान लीजिए क्या है आपके, एस है, क्योंकि पहले हमने ली थी, भार वही है डब्लू, ये झुकाव वही है अल्फा है, तो ये हो जाएगा 90 माइनस अल्फा, क्योंकि ये 90 डिग्री, ये 90 माइनस अल्फा, ठीक है। तो यहाँ पे फिर हम साइन रूल लगा देते हैं, तो वही लामी प्रमेय, लामी प्रमेय लाएंगे तो बल डब्लू और उसके सामने का कोण देखिए कितना सामने का है आपके 90 डिग्री। उसके बाद दूसरा होगा क्यू और उसके सामने का हो जाएगा 90 ये 90 माइनस अल्फा ये, ये हो जाएगा साइन पाई माइनस अल्फा। और एस के सामने का वैसे तो हमें ज़रूरत नहीं है लेकिन लिख लेते हैं, ये हो जाएगा देखिए 180 में से 90 माइनस अल्फा घटा देंगे तो 90, 90 प्लस अल्फा जाएगा, 180 माइनस 90 माइनस अल्फा यानी 90 प्लस अल्फा। तो इसकी हमें ज़रूरत नहीं है लेकिन फिर भी हमने लिख दिया क्योंकि एस हमें नहीं चाहिए। साइन 90 की वैल्यू होती है 1, क्यों साइन 90 माइनस अल्फा होता, 180 माइनस अल्फा होता साइन अल्फा, और ये हो जाएगा W upon Q is equal to one upon sine alpha हो जाता कोसेक अल्फा। अब चूंकि हमें एंगल को गायब करना है तो देखिए एंगल को गायब करने के लिए हम जानते हैं चूंकि cosec square alpha minus cot square alpha बराबर होता है 1, यानी कोसेक स्क्वायर अल्फा होता है 1 प्लस के cot square alpha. Cosec alpha की जगह हम रख देंगे ये W square upon Q square, ये हमने पहले निकाल चुके थे। देखिए क्या है ये cot alpha W upon P, तो हमने इसके स्थान पर रख दिया डब्लू अपॉन पी, यानी कि W square upon P square is equal to one. W common लेके उधर आप में पहुँचा देंगे तो ये आएगा one upon Q square minus one upon P square is equal to हो गया वन अपॉन डब्लू स्क्वायर, यानी डब्लू स्क्वायर से भाग दे दिया। इसको उठा के हम राइट में ले जाएंगे और यही हमें प्रूफ करना था।
One upon W square. अब देखिए आप सोच रहे होंगे कि ये क्वेश्चन क्यों करा रहा है। देखिए एग्जाम में आ जाता है और प्रूफ करने के लिए आपको ऑप्शन दिए होंगे, तो आपको अगर क्वेश्चन आपको कर रखा है तो आप डायरेक्ट भी टिक कर सकते हैं, क्योंकि कभी कभी डायनामो STATICS से बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन फंस जाते हैं TGT PGT में। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए क्वेश्चन है, किसी बिंदु पर लगे तीन बल पी क्यू आर। तो कोई बिंदु है, मान लीजिए पॉइंट ओ है, इस पर तीन बल पी क्यू आर लगे हैं। यदि पी, एक बल मान लीजिए ये पी है और ये क्यू है और ये आर है, तीन बल हैं, ठीक है। यदि पी और क्यू के बीच का कोण, पी और क्यू यानी ये वाला, पी और क्यू के बीच का कोण पी और आर यानी ये वाला के बीच के कोण का दुगना है। अगर मान लीजिए ये कोण अल्फा है तो ये दुगना का मतलब टू अल्फा दुगना है, तो सिद्ध करो, हमें ये प्रूफ करना है। देखिए हम प्रूफ वाले क्वेश्चन इसलिए करा रहे हैं क्योंकि कभी कभी क्वेश्चन जो बिल्कुल सेम टू सेम आ जाता है, ठीक है। तो विकल्प में ये लिखा होगा, अगर आपने क्वेश्चन कर रखा है तो आंसर आपको याद है तो आप डायरेक्ट भी टिक कर सकते हैं। तो ये कैसे निकालेंगे, देखिए ये अल्फा, ये टू अल्फा, थ्री अल्फा, और ये किसी बिंदु पर जो कोण बनता है वो तीन सौ साठ का बनता है, यानी टू पाई माइनस के थ्री अल्फा, यानी तीन सौ साठ में से इन दोनों का सम माइनस कर देंगे। अब देखिए किसी बिंदु पर तीन बल लगे हों और वो संतुलन में हो और हमें सम्मुख एंगल भी मालूम हो तो लामी प्रमेय लग जाएगी। तो हम देखिए लामी प्रमेय लगा रहे हैं, तो लामी प्रमेय लगाएंगे तो क्या आएगा, पी और उसके सामने का एंगल कितना है, साइन टू पाई माइनस के थ्री अल्फा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है क्यू और उसके सामने का एंगल है, क्यू के सामने का मतलब होता है शेष दो बलों के बीच का, यानी कि साइन अल्फा, और तीसरा बल है आर, इसके सामने का एंगल है साइन टू अल्फा, ठीक है। अब इनको सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए आंसर में अल्फा नहीं आ रहा है, इसका मतलब इस अल्फा को हमें रिमूव करना है, क्योंकि अल्फा हमने अपनी तरफ से लिया। साइन तीन सौ साठ माइनस थीटा बराबर वही होगा जो माइनस के थीटा होता है, यानी कि माइनस के साइन थ्री अल्फा, ठीक है। अब उसके बाद क्यू अपॉन साइन अल्फा और R upon sine two alpha, ठीक। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए फर्स्ट और लास्ट इक्वल कर लेते हैं पहले। पी यहाँ जाएगा पी साइन अल्फा फर्स्ट और सेकंड इक्वल कर ले रहे हैं पहले, यहाँ पर जाएगा क्यू माइनस के क्यू साइन थ्री अल्फा, ठीक है। साइन थ्री अल्फा का फॉर्मूला खोल दीजिए, साइन की टर्म में साइन थ्री अल्फा फॉर्मूला होता है थ्री साइन अल्फा माइनस के four sine cube alpha. Sine से इसको डिवाइड कर देंगे, जब साइन से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, P is equal to minus के थ्री क्यू माइनस माइनस यहाँ हो जाएगा प्लस के फोर Q sine square alpha. ठीक है, अब हमें क्या है, देखिए अल्फा को गायब करना, तो अल्फा कैसे बन गायब होगा, जब यहाँ पे कुछ ऐसा बने कि ये साइन स्क्वायर अल्फा सिंगल रह जाए। तो ऐसा करने के लिए हम क्या करेंगे, एक काम करेंगे, इसमें माइनस क्यू से दोनों साइड में माइनस क्यू दोनों साइड में प्लस कर देंगे। तो देखिए हमने माइनस क्यू यहाँ किया और यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये माइनस इधर करेंगे तो फोर क्यू हो जाएगा। ठीक है, ऐसा क्यों करा, जिससे फोर क्यू कॉमन लेके ये आराम से सिंगल में चेंज हो जाए, जिससे ये रिमूव हो जाएगा। तो P minus Q four common ले लेंगे माइनस का, तो माइनस का फोर क्यू कॉमन लेंगे तो वन माइनस के साइन स्क्वायर अल्फा, और one minus sine square alpha होता है कॉस स्क्वायर अल्फा, हो जाएगा four Q cos square alpha. ठीक है, इसे हमने डाल दी इक्वेशन फर्स्ट। चाहो तो इसे क्यू माइनस पी कर सकते हैं, क्योंकि आंसर में क्यू माइनस पी है, तो मैं इसको अभी कर लेता हूँ, क्यू माइनस पी कर लेता हूँ, क्यू माइनस पी, इसको देखिए प्लस का कर लिया हमने four Q cos square alpha, equation first हो गई। अब क्या है, हम सेकंड और लास्ट वाला करेंगे बराबर ना। सेकंड वाला क्या है, Q Q upon sine alpha, और इधर है R upon sine two alpha का फॉर्मूला खोल देंगे, two sine alpha into cos alpha. तो यहाँ पर देखिए साइन अल्फा से साइन अल्फा कैंसिल हो जाएगा, तो आर is equal to हो गया, ये हो जाएगा टू क्यू कोस अल्फा। तो इक्वेशन में देखिए यहाँ पे स्क्वायर हो रहा है, तो इसका हम स्क्वायर कर देते हैं, और आंसर में भी स्क्वायर आ रहा है, तो स्क्वायर कर दिया हमने, ये हो जाएगा four Q square cos square alpha. तो four Q square cos square alpha की वैल्यू हम जो है इक्वेशन फर्स्ट से रख देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए क्या है, फोर क्यू है, अब यहाँ पर स्क्वायर है तो कोई बात नहीं, तो हम क्या करेंगे देखिए आर स्क्वायर, इसे लिखेंगे Q into four Q cos square alpha, और इसकी वैल्यू देखिए क्या है इक्वेशन फर्स्ट से, इसकी वैल्यू है क्यू माइनस पी, तो इसके स्थान पे हम लिख देंगे क्यू माइनस पी। कहाँ से लिखा हमने, फ्रॉम फर्स्ट, एक से, फ्रॉम फर्स्ट एक से, four Q cos square alpha की वैल्यू है क्यू माइनस पी, और देखिए यही हमें प्रूफ करना था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन यहाँ पे हो गया। अब देखिए प्रैक्टिस के लिए आपको क्वेश्चन दे दे रहे हैं हम, उनके आंसर भी हम बताएंगे जिससे आप उनको कर सको। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, अति लघु क्वेश्चन है, इसमें लामी प्रमेय आपको लगानी है। ठीक है, एक और दो, उसके बाद देखिए तीन और चार क्वेश्चन ये है, सीधी लामी प्रमेय लगानी, कुछ आपको नहीं करना ज़्यादा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स, इसमें भी लामी प्रमेय आपको लगानी है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेवन एट नाइन, इसमें कोई विशेष क्वेश्चन नहीं है, लामी प्रमेय आप लगाएंगे बड़े आराम से हो जाएंगे, कोई दिक्कत वाली नहीं है।
अब उसके बाद आएंगे दस, ग्यारह, बारह। देखिए यहाँ से क्वेश्चन जो थोड़े से कर रहे आएंगे, यानी कि आपको बारह तक तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली, यहाँ से थोड़ी दिक्कत पड़ेगी, तो इन्हें आप जो है पहले ट्राई करेंगे, ठीक है। जो क्वेश्चन नहीं होंगे वो हम इनको सॉल्व करा देंगे। उसके बाद है चौदह, पंद्रह, सोलह, ये लंबे लंबे क्वेश्चन हैं, लेकिन TGT PGT में आ जाते हैं, तो इसलिए आपको इनके आंसर जो है थोड़े से रिमाइंड होने चाहिए, जिससे अगर आता है तो डायरेक्ट टिक कर दें। अब यहाँ पर देखिए दूसरा ये है सत्रह से लेके बीस तक। अब इन सभी के हम आंसर भी आपको बता देते हैं, तो इन सभी के जो आंसर हैं वो ये है, ठीक है। तो आप इन क्वेश्चन को करने की कोशिश करें, प्रयास करें, जो क्वेश्चन नहीं हो हम उनका सॉल्यूशन आपको दे देंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। अगर आपको इसके सॉल्यूशन का पीडीएफ चाहिए, जो वीडियो हम आपको दे रहे हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से टच करके हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। वहां से आप इसके सॉल्यूशन का पीडीएफ बिल्कुल निःशुल्क डाउनलोड कर सकते हैं। अगली वीडियो तक के लिए आप हमारे चैनल बने रहें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।